बीजेपी नेता और टिक टॉक स्टार रही सोनाली फोगाट की मौत के बाद हर कोई अस्तब्ध है कोई सूच भी नहीं सकता था कि इतने कम उम्र में उनकी यू दर्दनाक मौत होगी हाट अड़ेक आने से बिग बॉस से उन्हें काफी नेम फिर्म हासिल हुआ था जिस रात उनकी मौत हुई उस रात गोवा के कलब का सीसी टीवी फुटेज भी सामने आया है जिसमें वो कुछ ड्रिंक लेती हुई नजर आती है और फिर अगल सुबह उनकी मौत की खबर आती है दोस्तों ये एक पामिस्टर वीडियो है जिसमें हम उनके पाम्स को एनलाइज करेंगे तो बिग बॉस के हाउस से ही हमें कुछ ऐसे फुटेज मिले जिसमें सुनाली फोगाट के दोनों हाथों के जो मौवमेंट्स हैं वो हमने कैप्चर किये और उसको क्लोज हमने एंगल बना कर जब अबजर्ब किया तो ये पाया कि सौनाली फोगाट के हाथों में जो उनकी life line थी वो वाकई में कम थी, न सिर्फ right hand में बलकि left hand में भी आप इस विजूल में देख सकते हैं कि उनकी जो life line है, मतलब अंगूठे के ठीक बगल वाली जो line है, जिसे life line कहते हैं वो life line बहद ही कम थी हमने कई सारे angles बनाये और इस बात को समझने की कोशिश कि कि वाकई में Sonali for God की जो life line थी वो क्या लंबी थी या छोटी थी तो हर angle से हमें यही समझ भाया है कि Sonali for God की जो life line थी वो बहुत छोटी थी सिर्फ यही नहीं बलगे उनकी जो लट लाइन है जो भागे रिखा है वो भी अचानक से आकर एक पॉइंट पर रुपती हुई से हमें नजर आती है मेटकल टर्म्स में तो कहा जाएं तो सुनाली फगाट की मौत जो है वो हार्ट एटेक से हुई ड्रग ओवर्डोस की वज़ा से उनकी हालत बिगड़ गी लेकिन उनकी जो जीवन रिखा है वो वाकई में दोनों हाथों में बहुत ही कम दिखती है और हमने कई सारे फुटेज ऐसे खंगाले जिससे हमें ये समझ में आया कि उनकी लाइट लाइट लाइन जो उनकी है वो उनके राइट हैंड में और उनके लेफट हैंड में दोनो जो हैंड्स में जो उनकी लाइफ लाइन थी वो किस तरह की बनी हुई थी और हम इसी नतीजे पर पहुँच रहे हैं कि वागई में उनकी जो जीवन रिखा थी उनके दाहिने हाथ में और उनके बाए हाथ में दोनों में ही हमें कम दिखती है तो इसका निसकर्ष इसका नतीजा यही निकलता है कि वो एक कम आयू लेकर आई थी जैसे उनकी पती की मौत पर आज भी सस्पेंस है और बहुत कम उमर में उनके पती की डेथ होती है वैसी ही सुनाली फोगाट की भी जो मौत है उस पर अभी भी सस्पेंस है किस परिस्तिते में उनकी मौत हुई और बहुत ही कम एज में वो इस दुनिया को अलविदा कहके लें दोस्तों सुनाली फोगाट आज हमारे बीच नहीं है इश्वर उनकी आत्मा को शांती पुदान करें